स्वागत है दोस्तों, मैं हूं आपका अपना शैलेंद्र और आप देख रहे हैं चैनल गो इन्वेस्ट। दोस्तों, आज का सफ़र हम शुरू कर रहे हैं नौबस्ता बाईपास से घाटमपुर रोड पर लगभग 9 किलोमीटर चलने के बाद डीडीईसी स्कूल से। दोस्तों, दयानंद दीनानाथ एजुकेशन सेंटर ये एक सीबीएसई बोर्ड स्कूल है, काफ़ी अच्छा स्कूल है। इसी के ठीक बगल में आपको इसी स्कूल का मिल जाएगा M pharma, B pharma, B Ed, M B A, B C A. दोस्तों, यहाँ आसपास इसके अलावा दो बड़े डिग्री कॉलेज और भी हैं। मैं बता दूं, यहाँ की जो फेमस लोकेशन है रमईपुर है। रमईपुर इसमें काफ़ी फेमस हो रहा है लेदर क्लस्टर की वजह से और भी रिंग रोड की वजह से, और भी कई प्रोजेक्ट हैं जहाँ प्रपोज्ड हैं, उसकी वजह से रमईपुर काफ़ी फेमस है। इस समय हम लोग रमईपुर बिधनू के बीच में हैं। रमईपुर से बिधनू की दूरी लगभग तीन किलोमीटर की है। दोस्तों, स्कूल से वॉकिंग डिस्टेंस पे लगभग मान मान के चलिए लगभग 300 मीटर के डिस्टेंस पर अपनी साइट है राइट साइड पे, और हाईवे से केवल 100 मीटर के डिस्टेंस पर है। दोस्तों, सिटी में जगह बची नहीं है। अगर आप रहने के पर्पज़ से सस्ती जगह ढूंढ रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि ये नौबस्ता गल्ला मंडी से मात्र छः किलोमीटर पर और इस हाईवे से मात्र 100 मीटर के डिस्टेंस पर है। दोस्तों, गल्ला मंडी तक तो मेट्रो प्रपोज्ड ही है और फ्यूचर में यहाँ भी आने की संभावना है। दोस्तों, इलेक्ट्रिक बसें जो अभी स्टार्ट हुई हैं वो भी इस रोड पे चलती हैं। आ, शायद अभी एक दो बसें यहाँ से निकलेंगे, मैं दिखाऊंगा आपको। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक लैंडमार्क है, टेंपल है, यहाँ से हम टर्न ले रहे हैं। दोस्तों, इस तीस फीट की रोड के दोनों तरफ बड़े बड़े प्रोजेक्ट प्रपोज्ड हैं। हमारे लेफ़्ट तरफ एक नर्सिंग होम प्रपोज्ड है, हमारे राइट साइड पे शहर के बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, ये भी कुछ कॉमर्शियल पर्पज़ से यहाँ पर इन्वेस्ट किए हुए हैं। तो दोस्तों, हम जानते हैं, चाहे हमारा करही हो, चाहे मछरिया हो, चाहे तौधकपुर रोड हो, ये सभी रोड जो हाईवे से लगे होते हैं फ्यूचर में कॉमर्शियल बन ही जाते हैं। दोस्तों, बस कुछ ही सेकंड में हम देखिए साइट पहुंच चुके हैं। हाईवे से आपने देखा कि वॉकिंग डिस्टेंस है। सामने देख सकते हैं जो आपको घर दिख रहा है ये अपनी साइड पे बना हुआ है और कुछ घर लगातार बन रहे हैं, प्रपोज्ड हैं, काम बराबर चल रहा है। दोस्तों, यहाँ फैमिली रहती हैं, लाइट आ चुकी है, देख सकते हैं सामने भी एक कंस्ट्रक्शन चल रहा है। दोस्तों, अब मैं गाड़ी से उतर के आपको दिखाता हूँ थोड़ा साइट को पास से। ये देखिए, साइट के एकदम पास आ चुके हैं। ये एक फैमिली यहाँ रह रही है, बिल्कुल टाउन के बगल में अपनी टाउनशिप नहीं बन रही है। देख सकते हैं सामने हाईवे दिख रहा है हमको, गाड़ियाँ निकल रही हैं। ये अपनी गाड़ी खड़ी है, इस गाड़ी के पीछे आप देख सकते हैं एक न्यू टाउनशिप बनी हुई है। थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ मैं आपको हाईवे।
ये देखिए दोस्तों, ट्रक निकल रहा है। ये ये नौबस्ता घाटमपुर हाईवे है। ये देखिए गाड़ी के ठीक पीछे एक टाउनशिप यहाँ भी बनी हुई है। दोस्तों इस टाउनशिप में लगभग आठ हज़ार रुपये गज का रेट चल रहा है जो सामने आप देख रहे हैं। और दोस्तों अपनी साइड पे मात्र इस समय छः हज़ार रुपये गज का रेट है। दिसंबर के महीने में मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, हो सकता है जब तक आप आएँ रेट बढ़ चुका हो, क्योंकि रेट इसका रिवाइज्ड होना है जनवरी में। दोस्तों आप अगर देख पा रहे हो तो ये ये खंभे पड़े हुए हैं, बिजली के पोल पड़े हुए हैं, इनको यहाँ असम्बल करके दिया जाएगा। यहाँ दोस्तों हम आपको आरसीसी रोड डाल के देंगे, लगभग 20 से 25 फीट तक की सभी रोडें हैं। देख पा रहे हो एक रास्ता यहाँ से भी गया हुआ है टाउनशिप के अंदर से। ये देखिए ये आप मकान देख रहे हैं हाईवे पे है, यहाँ से भी एक रास्ता आया हुआ है। दो तरफ से कनेक्टिविटी मिल रही है हमको अपनी साइड तक आने के लिए। ये कॉर्नर यहाँ बुक है, ये आप देख सकते हैं मकान बना हुआ है। यहाँ कुछ लोगों ने जानवर बांध दिए हैं क्योंकि अभी फ़िलहाल ये प्लॉटिंग खाली पड़ी है इस जगह पर, तब तक के लिए लोग इसका यूज़ कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आप रहते हैं तो शुद्ध हवा और शुद्ध दूध सारी चीज़ें। अगर हम बाज़ार की बात करें तो बिधनू की बाज़ार और माधव बाग की बाज़ार दोनों फे, बाज़ार फेमस हैं, वॉकिंग डिस्टेंस पर ही हैं। लगभग सभी बड़ी बैंक यहाँ पर हैं, S B I, P N B, सभी के ए टी एम यहाँ अवेलेबल हैं। स्कूल मैंने आपको दिखाई दिया, C B S E board school पास में है। देखिए दोस्तों कॉर्नर का प्लॉट ये बुक है, लगभग बन रहा है। दोस्तों ये अभी फर्स्ट रोड है हम अपनी साइड की, ये पूरी रोड बुक है, इसमें लगभग लोगों ने बुकिंग करा ली है। यही सामने इस घर के ठीक बगल से एक रोड गया हुआ है, वहाँ पर अभी आप ले सकते हैं। सामने भी कुछ प्लॉट खाली, यहाँ भी आप ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अभी सौ गज के प्लॉट अवेलेबल हैं, मात्र छः हज़ार रुपये गज के रेट से, वो भी कैश पे। अगर आप फाइनेंस कराना चाहते हैं तो उसका रेट थोड़ा सा अलग रहेगा। उसके लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं दिए गए नंबर पे जो आपको ऊपर दिख रहा है राइट साइड पे, इस नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, तो निसंकोच होकर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा पास से दिखाता हूँ चीज़ों को। ये देखिए दोस्तों, ये वही मकान है जिसका कंस्ट्रक्शन चल रहा था। और ये देखिए दोस्तों, मैं जूम कर दिखाता हूँ, ये वही स्कूल है जहाँ से हमने सफ़र आज का स्टार्ट किया था। दोस्तों पूरी तरह से दाखिल खारिज ज़मीन है। आप जब उसको परचेस करते हैं तो ये आपके नाम से रजिस्ट्री हो जाएगी और दाखिल खारिज होकर ऑनलाइन चढ़ जाएगी। दोस्तों हम वापस निकल चुके हैं अपने सफ़र पर। दोस्तों इस समय हम रमईपुर चौराहे पर हैं। मैं इस चौराहे की आपको वैल्यू बता दूं कि यहाँ इतनी अच्छी कनेक्टिविटी है, इसलिए फ्यूचर का आप उसको नौबस्ता बाईपास कहें तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि यहाँ से अगर राइट साइड जाते हैं तो हम साड़ पहुँचते हैं जो कि डिफेंस कॉरिडोर पास है। अगर हम आगे जाते हैं तो 500 मीटर पर रिलायंस पेट्रोल पंप है, जहाँ पर अपना रिंग रोड पास है। अगर हम लेफ़्ट जाते हैं तो जामू किसान नगर होते हुए हाईवे पहुँच जाते हैं, अकबरपुर हाईवे। अगर हम सामने जाते हैं तो नौबस्ता पहुँच जाते हैं, लगभग आठ किलोमीटर डिस्टेंस पर। अगर हम पीछे जाते हैं वापस तो घाटमपुर हमीरपुर पहुंच जाते हैं, एमपी निकल जाते हैं।
दोस्तों यहाँ पर केवल एक चौराहा नहीं है, यहाँ पर और भी कनेक्टिविटी अच्छी है। जैसे आप देख पा रहे हो लेफ्ट साइड में सचिंडी का रोड लगा हुआ है, ये सचिंडी रोड गया है दोस्तों। ये वही रोड है जहाँ लेदर क्लस्टर पास है। मात्र एक किलोमीटर बाद यहाँ से पूरा इंडस्ट्रियल एरिया स्टार्ट होने वाला है, इसलिए यहाँ की फ्यूचर वैल्यू बहुत अच्छी है। यहाँ इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से जो देख रहे हैं ट्रैक्टर खड़ा हुआ है, देखिए दोस्तों सामने से इलेक्ट्रिक बस आ रही है। ये वही बस है जो मैं बता रहा था कि यहाँ चलने चलने लगी है, बैटरी वाली। दोस्तों यहाँ से अभी कनेक्टिविटी ख़त्म नहीं हुई। यहाँ से अगर हम राइट टर्न करते हैं तो ये रोड रोड सीधा रामादेवी चला गया है, पिपरगवा होकर पाली चला गया है, टोंस चला गया है, सरसौल चला गया है। आप जीटी रोड हाईवे निकल सकते हैं इसी रोड से होते हुए। दोस्तों आप समझ गए होंगे कि यहाँ रोडों की कनेक्टिविटी बहुत ज़बरदस्त है, इसीलिए यहाँ की वैल्यू बहुत बढ़ती जा रही है। अभी जो मैंने आपको प्रॉपर्टी अवेलेबल कराई है बहुत रीजनेबल प्राइस पर है। जितनी जल्दी हो सके इसको बुक कराएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने मिलने वालों में शेयर कर दीजिएगा, किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। राधे राधे।